जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक, उसका सत्रहवां अध्याय और उसका वचन बारहवां, तेरहवां और चौदहवां। वचन कहता है, ज्यों ही उसने किसी गांव में प्रवेश किया तो दूर खड़े दस कोढ़ी उसे मिले। उन्होंने ऊंची आवाज में पुकार कर कहा, हे यीशु स्वामी, हम पर दया कर। तब उसने उन्हें देखा तो कहा, जाकर अपने आप को याजकों को दिखाओ। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे मुख से निकली हर वाणी शुद्ध है, पवित्र है और सिद्ध है। क्या देखा यीशु मसीह ने कोढ़ियों में? वो कोढ़ी न जाने कब से खड़े थे। यरूशलेम से आते हुए, सामरिया और गलील से होते हुए जब यीशु मसीह जा रहे थे, कब से खड़े वो कोढ़ी इंतजार कर रहे थे। उस विश्वास को थामे हुए, उस धैर्य को थामे हुए वो कोढ़ी इंतजार कर रहे थे। वो जान गए थे कि यही उद्धार करता है, यही चंगाई दाता है। और उन्होंने किसी की फिक्र नहीं की, क्योंकि वहां पर कानून था। वहां कानून था कि जो कोढ़ है, जिसको कोढ़ है, वो एक तो शहर की सीमा के अंदर नहीं आएगा, अपने आप को कंबल से ढके रहेगा। और अगर कोई आदमी अनजाने में उसके करीब आता है तो अशुद्ध अशुद्ध चीख कर, बुलाकर वो अपने आप को प्रकट करता है और उस आदमी को चेतावनी देता है कि उसके करीब ना आए क्योंकि वो अशुद्ध है। यानी कि वो कोढ़, वो कोढ़ी हर पल अपने आप को ये एहसास दिलाता है कि मैं अशुद्ध हूं। लेकिन यीशु मसीह इस धरती पर हमें शुद्ध करने के लिए आए। उन्होंने अपने लहू को बहाया ताकि हम शुद्ध हो जाएं, पूरी तरह से हम शुद्ध हो जाएं, पूरी तरह से हम पवित्र हो जाएं। हालेलुया। यीशु मसीह परंपराओं को तोड़ने के लिए आए, रीति रिवाजों को तोड़ने के लिए आए, लेकिन मेरे भाई, उस अच्छी भूमि को तैयार करने के लिए हमें अपने अंदर उस धैर्य को, उस विश्वास को, उस प्यार को रखना है जो परमेश्वर का है। लूका आठ पंद्रह कहता है उस अच्छी भूमि के बारे में कि जब अच्छी भूमि में वो बीज पड़ता है तो फल लाता है। हालेलुया। वो अच्छी भूमि हम कैसे तैयार करें अपने जीवन में? उस अच्छी भूमि को तैयार करने के लिए हमारे पास हमारा विश्वास होना चाहिए। उस अच्छी भूमि को तैयार करने के लिए हमारे पास अपना धैर्य होना चाहिए। इन कोढ़ियों ने जान लिया था कि यीशु मसीह कौन है। इन, इन कोढ़ियों ने जान लिया था कि यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है। इन कोढ़ियों ने जान लिया था कि वो जो भी कहेगा उसके मुख से निकला हर वचन शुद्ध है और आज्ञा है और नियम है और चंगाई है। इसलिए उसने, उन्होंने चिल्ला कर कहा, हे यीशु स्वामी, हम पर दया कर। कोई दया करने वाला इस धरती पर नहीं है। कोई नहीं है जिसके सामने हम पुकार कर कहें कि हम पर दया करें। कोई नहीं है जिससे हम उम्मीद करें कि वो हम पर दया करे। कोई नहीं है जिस पर हम विश्वास करें कि वो हम पर दया करे। कोई नहीं है ऐसा शख्स, कोई नहीं है ऐसा इस धरती पर जो हम पर दया करे। लेकिन यीशु तू ही है, तू ही है, तू ही सर्वस्व है, तू ही सर्वशक्तिमान है, तू ही पिता है, तू ही हमारा परमेश्वर है, तू ही है जो दया करने के योग्य है, तू ही है जो हम पर तरस खाता है। इसीलिए यीशु मसीह ने देखा यीशु मसीह ने क्या देखा उन कोढ़ियों के अंदर? यीशु मसीह ने देखा उनकी बेबसता, उनकी बेबसी देखी। यीशु मसीह ने देखा कि वो अनाथ से खड़े हुए हैं। यीशु मसीह ने देखा कि वो अज्ञान है, उनके अंदर ज्ञान नहीं है, वो जानते नहीं कि वो कौन है। परमेश्वर के लिए वो कीमती चीज़ है, वो कीमती आत्मा है। इसलिए यीशु मसीह ने देखा कि वो अनाथों की तरह खड़े हुए हैं। एक ऐसी आत्मा खड़ी हुई जिसकी खोज में यीशु मसीह स्वर्ग से ज़मीन पर आया। एक ऐसी आत्मा सामने खड़ी है जिसको शुद्ध करने के लिए यीशु मसीह स्वर्ग से ज़मीन पर आया और उस आत्मा को यीशु मसीह ने देखा और कहा कि तू जा, तू शुद्ध हो चुका है, तू जा अपनी व्यवस्था के अनुसार, अपने कानून के अनुसार याजकों को दिखा ताकि तू शुद्ध माना जाए और वो करार करें, वो हस्ताक्षर करें तेरे ऊपर कि तू शुद्ध है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। यीशु मसीह तू महान है और तेरा तेरा अंतःकरण, तेरा विचार, तेरी दया हम पर कृपा हमेशा बनी है। हम इसलिए परमेश्वर कहता है, इसलिए Bible कहती है, वचन कहता है कि हमें अपनी भूमि को तैयार करना है। परमेश्वर के वो वचन, यीशु मसीह के वो वचन उन दस कोढ़ियों पर कैसे लागू हुए? क्योंकि उन्होंने अपनी भूमि को तैयार किया हुआ था। उनकी भूमि विश्वास और और धैर्य के संग तैयार थी उस वचन को लेने के लिए। देखिए, भूमि को परमेश्वर ने आशीष दिया हुआ है। भूमि, अच्छी भूमि जब एक बीज को लेती है तो फसल उगती है, निश्चय है कि वो फसल उगेगी। इसलिए परमेश्वर का हर वचन फसल उगाने के योग्य है। परमेश्वर का हर वचन आशीष देने के योग्य है। बस हम अपनी भूमि को तैयार करें, हम अपनी भूमि को तैयार करें और हर वचन को विश्वास और दृढ़ता और साहस के साथ, धैर्य के साथ लें और उसे अपने अंदर बसा लें, ताकि वो आशीष, वो सुख, वो चंगाई, वो वो महिमा, वो अभिषेक, परमेश्वर का वो सामर्थ्य हमारे जीवन में काम करे। आइए हम प्रार्थना करें। पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है परमेश्वर। आज की सुबह हम तेरे चरणों में समर्पित करते हैं अपने आप को और हम मांगते हैं, हमें मांगते हैं कि हमें ऐसी बुद्धि दे ताकि हम अपनी भूमि को तैयार करने के योग्य बन सकें और हम अपनी भूमि को तैयार करें ताकि कोई भी विडंबना, कोई भी पत्थर, कोई भी चट्टान हमारे जीवन में, कोई भी तूफान हमारे जीवन में आए, लेकिन हम डगमगाए नहीं। हमारी भूमि में तेरा वचन जाए और वो फसल पैदा करे और वो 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 पेड़ पैदा करे जिसमें अद्भुत आशीषित पशु पक्षी लोगों के लिए हम आशीष का कारण बने। वो फल हमारे अंदर से उगे जो हम लोगों को दे सकें। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।